Hello everyone, this is Shikha Srivastava from Mathematics Farm. आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज हम लोग class seven chapter two that is fraction and decimals में exercise two point four solve करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसके पिछली वीडियोस में मैंने exercise two point three fully solve किया हुआ है, हर एक क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है। अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज जाकर देखिए। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या है? Find number one twelve divide by three by four. देखिए यहाँ पे आपको डिवीजन दिए गए हैं, आपको डिवाइड करना है एक फ्रैक्शन को दूसरे फ्रैक्शन से। अभी तक हम लोगों ने Fractions का एडिशन, Fractions का सब्ट्रैक्शन एंड Fractions का मल्टीप्लिकेशन कवर किया है अपने पिछले एक्सरसाइजेस में। बट इस एक्सरसाइज टू पॉइंट फोर में हमको डिवीजन करना है दो Fractions का। कैसे करेंगे? Number one, twelve divide by three by four. कभी भी आपको डिवीजन साइन आ जाए तो आप उसको सबसे पहले मल्टीप्लाई वाले साइन में कन्वर्ट करिएगा। तो कैसे करेंगे? ट्वेल्व को आप ट्वेल्व बाई वन लिख सकते हो, ये वन लिख सकते हो ना, डिनोमिनेटर में वन होता है, और ये जो डिवाइड है इसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करिए। जब डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे तो इस जो डिवाइड के बाद वाला जो फ्रैक्शन है उसका रेसिप्रोकल हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Four by three, three by four का रेसिप्रोकल फोर बाई थ्री हो जाएगा। अब दो Fractions का मल्टीप्लाई है, ये तो आप लोगों ने पिछली एक्सरसाइज में किया ही है। कैसे करते हैं मल्टीप्लाई? सबसे पहले अगर कुछ इसमें सिंप्लीफाई हो रहा हो तो सिंप्लीफाई कर दीजिए। जैसे देखिए थ्री थ्री की टेबल में आता है और थ्री की टेबल में ट्वेल्व भी आता है, तो दोनों थ्री की टेबल में आ रहे हैं, तो सिंप्लीफाई करिए। थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व। अब कुछ भी सिंप्लीफाई नहीं हो रहा है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई, ऊपर ऊपर वाले का, नीचे नीचे वाले का। फोर फोर जा sixteen and divide by one one जा वन, बट हम डिवाइड में वन लिखते नहीं है तो सिक्सटीन ही हमारा आंसर है। Sixteen is our answer. Now second part, fourteen divide by five by six. Fourteen को फोर्टीन बाई वन लिख सकते हैं। अब इस डिवीजन को सबसे पहले मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करिए तो इस नंबर का रेसिप्रोकल हो जाएगा। ये फाइव बाई सिक्स क्या हो जाएगा? Six by five. अगर आपको सिंप्लीफाई हो रहा हो तो सिंप्लीफाई करिए, लेकिन यहाँ पे हो नहीं रहा है क्योंकि देखिए फाइव की टेबल में फोर्टीन नहीं आता, फाइव की टेबल में सिक्स नहीं आता, तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कराइए। फोर्टीन सिक्स जा eighty four and divide by five one जा फाइव। बट ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ रहा है तो इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो एट्टी फोर को फाइव से डिवाइड करिए, फाइव वन जा फाइव, थ्री आया, यहाँ पे फोर है, अब कितनी बार जाएगा, फाइव सिक्स जा थर्टी, रिमाइंडर क्या आया फोर। तो इसको किस फॉर्म में लिखते हैं, इसको हम लोग remainder upon divisor means four by five. ये रिमाइंडर है, ये डिवाइजर है and this is quotient Q. और क्वोशेंट एकदम आगे लिखते हैं तो ये हो गया sixteen whole four by five, यही आपका आंसर है। ये किस फॉर्म में लिखा जाता है, ये लिखा जाता है remainder upon divisor and quotient आगे लिखा जाता है। इसी फॉर्म में हम मिक्स फ्रैक्शन को लिखते हैं। सो हमारा आंसर है sixteen and four by five. Now third part solve करते हैं। Third part eight divide by seven by three, eight को एट बाई वन लिख सकते हैं। अब उसी तरीके से एट बाई वन डिवाइड को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करिए तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई सेवन। आप कुछ सिंप्लीफाई नहीं हो रहा है, सो न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई एट थ्री जा ट्वेंटी सेवन, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर का मल्टीप्लाई सेवन वन जा सेवन। ये भी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ रहा है तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। ट्वेंटी फोर को सेवन से डिवाइड करिए, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, रिमाइंडर आ गया थ्री। इसको लिखेंगे three upon seven means remainder upon divisor and quotient आगे आ जाएगा, यही हमारा आंसर है। Now fourth part, four divide by eight by three, four को फोर बाई वन लिख सकते हैं। अब ये हो जाएगा फोर बाई वन, इस डिवीजन को जब मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे तो इस नंबर का रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई एट। आपको सिंप्लीफाई हो रहा हो तो सिंप्लीफाई करिए। देखिए दोनों फोर के टेबल से कट रहे हैं, काट दीजिए, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट। अब कुछ भी नहीं कट रहा है, सो ऊपर ऊपर वाले का मल्टीप्लाई थ्री वन जा थ्री एंड टू वन जा टू। ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ रहा है तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। थ्री को टू से डिवाइड करिए, टू वन जा टू, रिमाइंडर आ गया वन। सो इसको लिखेंगे remainder upon divisor means one upon two and ये जो क्वोशेंट में है ये आगे आ जाएगा, यही आपका आंसर है one and one by two. Now fifth part solve करते हैं। फिफ्थ पार्ट यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, three divide by two and one by three. Okay, ये कैसे सॉल्व होगा, यहाँ मिक्स फ्रैक्शन में है, सबसे पहले इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। ये थ्री को थ्री बाई वन लिख सकते हैं, डिवाइड को मल्टीप्लाई में अभी मत करिए, मल्टीप्लाई में पहले इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लीजिए। तो ये हो जाएगा इन दोनों का मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स, फिर सिक्स में वन ऐड करिए सेवन, सेवन बाई थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पे है थ्री बाई वन, इसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करिए तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई सेवन। कुछ भी यहाँ पे कैंसिल नहीं हो रहा है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई थ्री थ्री जो नाइन एंड सेवन वन जा सेवन, बट ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में है, इसको मिक्स फ्रैक्शन में करने के लिए नाइन को सेवन से डिवाइड करिए, सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर आ गया टू। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं remainder upon divisor means two upon seven and quotient आगे आ जाएगा, ये आपका आंसर है one and two by seven. Now last part is six part. Six part में क्या है, five divide by three and four by seven. यहाँ पे भी ये मिक्स फ्रैक्शन में गिवन है, पहले इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव डिवाइड बाय फाइव को फाइव बाय वन लिख दीजिए, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में फोर ऐड करिए कितना हो जाएगा twenty five by seven. Now five by one, इस डिवीजन को आप मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करिए तो ये रेसिप्रोकल चला जाएगा सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। आप सिंप्लीफाई करिए, दोनों फाइव के टेबल से कट रहे हैं तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब कुछ भी नहीं कट रहा है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई, सेवन वन जा सेवन एंड फाइव वन जा फाइव। ये फिर से इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में आ रहा है तो सेवन को फाइव से डिवाइड करिए, फाइव वन जा फाइव, क्या आ गया रिमाइंडर टू। तो इसको लिख सकते हैं remainder upon divisor means two upon five, two upon five और क्वोशेंट में क्या आ रहा है वन, वन आगे आ जाएगा, यही आपका आंसर है one and two five two by five. This is your answer. Hope students आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। तो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.